शेडोल संभाग का एक मातर कुशाभाव ठाकरे जिला स्पताल डायलेसिस सेवाओ के मामले मिप्रदेश में नमबर वन पर है एक माहा में कुल 312 डायलेसिस सेवाय उपलब्द करा कर प्रदेश में पहला इस्थान अरजित किया है आपको बता देगी कुशाभाव ठाकरे जिला स्पताल में संभाग के उमरिया अनुपपूर, शेडोल जिले के अलावा 36 गड़ के कोरिया एवं जनकपूर के मरीजों को निशुल को चिकित सेवा अनवरत प्रदान की जा रही है सेडोल संभाग के एक उसाभाव ठाकरे जिला चिकत साले, सेडोल संभाग के तीनों जिलो अनुपूर, उमरिया एवं सेडोल के सांच सांच चत्थिजगर के जिले, कोरिया एवं जनकपूर के मरीजों को निशुल को चिकित सेवाएं अनवरत प्रदान कर रहा है गत दिवस स्वास्त मंतरी मध्य प्रिदेश शासन कुर्पूरां चोदरी एवं अतिरिक्त सचीव स्वास्त मुहम्मत फुमेमान, आयूत डाक्टर सुदाम, पंधारी नात, खांडे, मिसन संचालाक प्रियंका दास, द्वारा संयुक तुरूप से प्रिदेश में स्वास् देने वाला सेडोल का कुसा भाव ठाकरे जिला अस्पताल बना हुआ है, जिलाचिक साल एक को आईसी, आईसी बेंक द्वारा तेन डायलेसिस मशीने और रेट प्रूस द्वारा एक मशीन इस्थापित कर मरीजों को बहतर से बहतर डायलेसिस से वाए प्रदान की जा रही ह वर्दमान में एक आरो प्रांट अलग से लगाया गया है, साथ ही पानी परियाक्त सुविधा उपलब्द कराने के लिए 2000 लीटर समता वाली पानी की टंकी भी रखी गई है, महीं सीविल सर्जन डाक्टर जीयस परिहार का कहना है कि उनका और उनकी टीम का संकल्प है कि जि परियाक्त सुविधाएं बहतर से बहतर उपलब्द करा थे कि हमारे लिए भी खुशी की बात है कि हम जिलाच रिसाला शैडोल में मरीजों को बहतर सुविधाओं देने का प्रयास कर रहा है, उसी जब अभी माननी मंत्री जी ने विगत दीवस NIC में वीडियो कांफरेंसि की और हमारे पूरे MP में जीलों की रैंकिंग हुई तो अब हमें भी पता चला कि शैडोल जीला स्पताल पूरे प्रदेश में नंबर वाल है, तो यह हमारे लिए खुशी और गर्ब दोनों की बात है कि हम बहुत ही सुधाओं में मिजाफा कर रहे हैं, उस बैठक में माननी मंत्री जी, आदर्नी प्रेविवाम चोधरी साब, हमारे अतरिक मुक्ष सचिव, आदर्नी मुहम्मद सुलेमान साब, आयुक्त स्वास्त, आदर्नी सुधामा खाने साब, और हमारी MD-NHM, प्रियंका दाश मेडम, और सभी डाइक्टर, वो सभी अधिकारी बोपाल से NIC के माध्यम से जुड़े थे, और सभी जीलों की रैंकिंग चल रही थी, तो जीलाज किस साले शेडोल में, आप लोगों को ही पता है कि जब मैं सिविल सर्जन बना था, तब यहाँ एक मशीन थी, माध तो एक बिगड़ी पड़ी थी, और आज की कंडिशन में हम साथ मशीनों से काम कर रहे हैं, तो एक खुशी की बात है, हमने तीन मशीने से यह सार मत से, मतलब आइसी आइने दी है, आइसी आइ बैंक के माध्यम से हमें प्राप्त होई है, एक मशीन दानदाताओं ने और एटका सोसाइटी के माध्यम से दी थी, पिछले साल, और दो मशीने जो खर आइसी की थी, डालीसिस करने में सबसे बड़ी समस्या जो होती है, वो होती है पानी की, क्योंकि पानी बहुत लगता है, एक मरीच को बारा सो लिटर एक डालीसिस में पानी का खर्च है, और आप देख रहे हैं कि यह वाटर लेबल गर्मी में काफी कम हुआ, और बीच में में एक दम से लगा की डालीसिस बंद हो जाएगी, रातो रात हमने पाइप मतलब पी एची इंजीनियर को बुला के दिखाया हो जो बोर था उसमें उनके कहने पर हमने 40 फिट पाइप डाला, उससे भी पानी नहीं आया तो फिर दूसरे दिन 80 फिट और पानी पाइप अगर एक दिन डालीसिस नहीं होगा तो उनके जीवन में खतरा उत्पन हो सकते हैं, इसलिए वो पानी की विएस्था कि एक आरो प्लांट लगा था 500 लिटर का, 500 लिटर का चुकि मशीने बढ़ गई तो इस टेट से हमने प्रयास करके एनेचम की माध्यम से एक 500 लिटर का और आरो प्लांट लगाया, तो आज की डेट में हमारे पास दो आरो प्लांट है, पानी हमने दो जग से कनेक्ट किया हुआ है, दो बहुत से एक इधर से एक पीछे मटर्न लिटर के लिए सेहड़ों से विजे रजेक की रेपोर्ट खबरों में बने रहने के लिए ग्रामिन भारत टीवी को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें